नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, YES BANK काफ़ी लोअर लेवल्स पे आकर ट्रेड कर रहा है, काफ़ी दिनों से इसमें लगातार डाउन ट्रेंड चालू है। ठीक है, इस प्राइस में क्या चीज़ फैक्टर इन है वो आज YES BANK ने खुद अपडेट करके हमको बताया। यहाँ पर जब आप ये डॉक्यूमेंट जाकर N S C B S C की वेबसाइट से डाउनलोड करके देखोगे तो यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी कि जो लोन्स की ग्रोथ है इनकी वो ईयर ऑन ईयर भी नेगेटिव साइड चली गई है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी नेगेटिव साइड चली गई है। अगर आप ईयर ऑन ईयर देखोगे तो एक यहाँ से एक सौ चौंसठ पाँच सौ दस से एक सौ तिरसठ नौ सौ चौदह पे आ गए हैं। ये डेटा करोड़ में है तो यहाँ पर आप डायरेक्टली पढ़ भी सकते हो। एक लाख चौंसठ हज़ार करोड़ से एक लाख तिरसठ हज़ार करोड़ पे ये डेटा आ चुका है। ये यहाँ पर ग्रोथ होती तो अच्छी बात रहती, डी ग्रोथ हो रही है तो ये बिल्कुल नेगेटिव बात है। अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखोगे तो एक छाछठ से एक तिरसठ पे ये डेटा आया है जो कि काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव है। ठीक बात यहाँ पर लोन्स की हो रही है, डिपॉजिट्स की नहीं, क्योंकि डिपॉजिट्स में ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर चालीस परसेंट की, ये तो होना ही था, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी यहाँ पर कुछ खास, अ, बढ़िया मोमेंटम आया नहीं है बैंक के लिहाज से। लेकिन एक चीज़ जो हम आपको चौंका सकती है वो ये कि डिपॉजिट का मतलब लोगों का भरोसा बैंक पे है क्या या नहीं, मतलब यहाँ पर हम ये चीज़ चेक कर पाते हैं। तो वहाँ पर तो हमको ये चीज़ दिखाई दे रही है कि लोगों का भरोसा ऑन पेपर दिखाई तो दे रहा है, क्योंकि चालीस परसेंट ग्रोथ, आ, डिपॉजिट्स में बढ़ी है। आ, जब आप ईयर ऑन ईयर कंपेयर करते हो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी डी ग्रोथ नहीं हुई, कम से कम, आ, बढ़ा नहीं तो घटा भी नहीं है, लेकिन लोन्स नहीं बढ़ पाए। इसका मतलब क्या है कि लोगों को तो यहाँ से पैसा मिलता है ना, लोन्स नहीं मिल पाए, इसका मतलब लोगों को रेट ऑफ इंटरेस्ट का मेन इशू आ रहा होगा, या फिर सर्विसेज इनकी नॉट सेटिस्फैक्ट्री होंगी लोगों के लिए, या फिर ये लोगों तक पहुंच नहीं बना पा रहे होंगे। ये हो गया इनका पर्सनल रीजन। लेकिन जो ब्रॉडर बेस पे रीजन है वो है कोविड क्राइसिस, और इसके ऊपर लाइव मिंट ने बहुत बढ़िया आर्टिकल दिया है, आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा जल्द ही, क्योंकि उस आर्टिकल में काफ़ी अच्छी अच्छी बातें भी लाइव मिंट ने पेश की हमारे सामने इसी डेटा के आधार पे। मैं उसमें अन्य पॉइंट्स भी डिस्कस करूंगा, आप ये डॉक्यूमेंट जरूर जाकर पढ़िएगा। और क्योंकि ये हुआ, क्योंकि ये ऑन पेपर हमको अब दिख रहा है, तो चार्ट पे ये चीज़, चार्ट पर चीज़ें पहले से ही आ जाती हैं, वो चीज़ आप यहाँ से देख भी सकते हो, क्योंकि लोगों को ग्रोथ कम दिखाई दे रही थी और कोविड का जो डेंट है वो छोटे बैंकों पे ज़्यादा बुरे तरीके से पड़ेगा, ये तो मैं आपको लगातार बताते हुए आ रहा हूँ, ये तो मतलब मानी जानी बात है। इस पर हम इन डेप्थ एनालिसिस लाएंगे आपके लिए जल्द ही, तब तक आप ये जो डेटा शेयर किया गया है YES BANK की तरफ से, आप उसको जाकर पढ़ सकते हो। स्टॉक है तो यहाँ पर पैनिक करने की ज़रूरत अब इस रेट पे तो नहीं है, जहाँ पर थी जो डिसीजन लेना था जिस जिस रेट पे, पुरानी वीडियोस देखोगे आपको समझ में आ जाएगी, जरूर जाकर देखिएगा। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए नमस्कार।